माना सब्भेता का विकास एक अन्वरत प्रक्रिया है अपने आपको बेहतर बनाने का ये सिलसिला आस तक जारी है आदमी की इसी फित्रत का बेहतरी नमुना है जैपुर यहां आमेर, जैगड़ो और नहारगड़ जैसे किले हैं तो हवा महल और जन्तर मंतर जैसे स्मारक भी है लेकिन आजादी के बाद हुए आधोनिक परिवर्तन और बढ़ती आबादी के दबाव ने जैपुर की पारंपरिक रंगत को फीका करना शुरू कर दिया समय के साथ बदलते जैपुर की जरूरतों को महसूस किया युवा आर्किटेक्ट अनूप बर्तरिया ने उन्होंने जैपुर की परंपरागत खुपसूर्ती में नए रंग भरे शहर के हेरिटिस लुक को ध्यान में रखकर नए डिजाइन बनाए गए और अनेक नई इसमारक वशिल्प बनाकर जैपुर की खुपसूर्ती में चार चान लगा दिये गए पारंपरिक वास्तु शिल्प में आधुनिक्ता का मिश्रन कर शहर को कई नई पहचान दी जोराहूं, सडकों और इसमारकों को नया रूप दिया गया नए द्वार बनाए गए मंदिरों का काया कल्प किया गया विश्व इस्तर पर जैपुर की नई पहचान उभरने लगी इसी क्रम में उन्होंने कल्पना की जैपुर में आधुनिक केंद्र की जहां व्यापार और मनुरंजन के लिए विश्व इस्तरिय सुविधाएं एक साथ उपलप्थों राजिस्थान के परेटन को बढ़ावा दे और रोजगार के नए अफसर पैदा करे उन्होंने सोचा कि परंपरागत जैपुर की पहचान बन चुके हवा मेहल की तरह आधुनिक जैपुर को भी एक नया प्रतीक मिल सके हमारे देश में एक ऐसा निर्माण हो, जिसे देखकर आने वाला समसके की भारत भी किसी आधुनिक देश से कम नहीं है The whole idea was to beautiful the city of Jepur, because I wanted Jepur to be the best city in the world I started beautifying the rotaries by taking sculptures on the street, monuments and a lot of work was done यही बीच था वर्ल ट्रेड पार्क के निर्मान का एक दिन अनूप खाली जमीन के सामने कार खड़ी कर इस प्रोजेक्ट की कल्पना कर रहे थे तो हतेलियों की सनरचना से प्रेरित होकर वर्ल ट्रेड पार्क का पहला प्रारूप वही कार के बुनट पर तयार कर लिया कहते हैं इसके पहले स्कैच और इमारत में कोई फर्क नहीं है उन्हें तयार करना था एक आधा किलो मीटर लंबा एलिवेशन जो शहर के मानचित्र पर अपनी चाप छोड़ सके और सादगी के साथ साथ आधुनिक्ता का भी प्रतीक हो जैपुर के 300 साल के इतिहास में आमेर के किले के बाद वर्ल ट्रेड पार्क सबसे बड़ा निर्मान होने जा रहा था अनूप ने अपने कॉंसेप्ट को समझाते हुए राज्य सरकार को एक प्रेजेंटेशन दिया तद कालीन मुख्यमंत्री वसुंदर राजे और उनकी सरकार ने अनूप बरतरिया की इस डिजाइन की योजना को पसंद किया इसे जैपुर शहर के लिए एक जरूरी इंफ्राइस्ट्रेक्चर प्रजेक्ट मानते हुए सुख्रिती दी गई इस कल्पना की नीव सैम मुख्यमंत्री वसुंदर राजे ने रखी समाहरों में विश्व की कई जानी माली हस्तियों ने भाग लिया इसके निर्मान की जम्मेदारी देश की सबसे बड़ी निर्मान कमपनी शापुर जी पालों जी कुद्धी गई पहली बार एक सो पचास मीटर की क्रीन को जैपुर लाया गया हजारों लोगों के सतर प्रयास से इस कल्पना को मौत रूप दिया गया लिकिन इस यात्रा में कट्णाईया भी कम नहीं थी निर्मान की आर्थिक जम्मेदारीयों के साथ साथ कानूनी लड़ाई भी लड़नी पड़ी प्रोजेक्ट के लेट होने से प्रोजेक्ट पर आर्थिक भार पड़ गया चनौती सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं थी पब्लिक इंट्रेस्ट, लिटिगेशन और कई लोगों ने प्रोजेक्ट को नुकसान पहुचाने की कोशिश की परन्तु माननी हाई कोट और माननी सुप्रिम कोट ने WTP की सच्चाई पर मोहर लगा दी किसी भी निस्वारत काम को करने के लिए दिवानगी की हद जरूरी है जब आप दुनिया के लिए अपने शहर के लिए एक सपना देखते हैं तो उससे आपके अंदर और अधिक उर्जा का निर्मान होता है मैंने संगर्ष को हमेशा सफलता की सीड़ी माना अपने लक्ष से कभी विचलित नहीं हुआ जैसे जैसे समस्याय बढ़ती गई मेरा विश्वास और बढ़ता गया प्रोजेक्ट तैयार होने के बावजूद चार साल तक शुरू होने के लिए संगर्ष करता रहा इससे प्रोजेक्ट पर जबर्दस्त आर्थिक दबाव बन गया इसके बावजूद जो सपना संजोए गया था उससे कोई समझोता नहीं किया गया ये सरहत पर जंग लणने के साथ साथ घर में दीपावली मनाने जैसा चुनोलती पून काम था कहते हैं जब सपना निस्वार्थ हो तो पूरी काइनात उसको पूरा करने में जुड़ जाती है अनूप और उनकी टीम ने इन चुनोतियों के बावजूद बिना किसी समझोते के डबलू टीपी को पूरा किया ये सक्षमता थी इस प्रोजेक्ट की जो अपने आप स्वैम रास्ता बनाता गया इस दोरान इंटरनेशनल माफिया और जान से मारने की धमकियों तक कर सामना करना पड़ा इसके बाद भी उनका जुनून कम नहीं हुआ काम चलता रहा, संगर्ष जारी रहा ये जुनून की पराकाश्टा थी वर्ल्ड ट्रेड पार्ग आज एक हक्किकत है 12,666,000 वर्कफूट एरिया पर बनी इस बिल्डिंग में 10,000 टन लोहा लगाया गया 32,000 टन सीमिंट का उप्योग किया गया इसकी बहारी काँच की दिवारें 3,000,000 स्क्वाइर फिट की है जो इसे भारत में सबसे अधिक काँच का उप्योग करने वाली इमारत बनाती है इस बिल्डिंग में लगे विशिश वेक्यूम ग्लास दुबई से मंगाए गए तो टाइल्स इस पेंसे लाए गई अमेरिका, जर्मनी एवं चायना से निर्मान सामगरी आयात की गई ये एक ऐसा सेंटर है जो 215 फिट उचा है, जिसकी लंबाई 500 मीटर है वर्ल्ड ट्रेड बार्क के सामने के आर्किटेक्ट्रल फीचर्स कौतुहल का विशय बन गए कोई नहीं रूट्स, कोई आक्टोबस और कोई स्पाइडर से तुलना करने लगा यहां राजस्थान का सबसे बड़ा मैन में टावर स्थापित किया गया वर्ल्ड ट्रेड पार्क आज भारत की ही नहीं दुनिया के नाया बिल्डिंग्स में से एक है इस बिल्डिंग के डिजाइन ने अपनी अनूठी चाप छोड़ी शिल्प के लिए से अनेग प्रतिस्थित राष्ट्रिय एवं अंतर राष्ट्रिय पुरुस्कार मिल चुके हैं वर्ल्ड ट्रेड पार्क ने बेस्ट आर्किटेक्ट बेस्ट बिल्डिंग्स Mall of the year Best Food Coat Adhi Award Arjit Kee World Trade Park can be said as a building with brains It's a fully intelligent building which works on an integrated building management system This building works like a complex machine and is totally controlled by computers Be it electrical management, HVAC management, disaster management Even the water management of the building is microbiologically controlled आजकल की आधुनिक इमारतें मात्र बिल्डिंग नहीं एक कॉंप्लेक्स मशीन होती है वर्ल्ड ट्रेड पार्क भी एक ऐसी ही नायाब मशीन है इसे पून तहब भारत में बनी पहली इंटेलिजेंट रिटेल बिल्डिंग कहा जा सकता है जो आईबी एमेस से कंट्रोल की जाती है हवाई जहाज के कॉक्पिट की तरह एक ही स्तान पर पूरी बिल्डिंग के सभी सिस्टम्स को संचालित किया जाता है इलेक्रिकल प्लान्ट रूम एक छोटे शहर के बिजली घर के बराबर है यहाँ 4000 तरन का एसी प्लान्ट टेम्परिचर कंट्रोल करता है वैक्यूम ग्लास और LED लाइट जैसे कई प्रयोग इस बिल्डिंग को एक ग्रीन बिल्डिंग बनाते हैं वर्ल्ट्रेड पार्क की पार्किंग भी अनौखी है कमर्शियल बिल्डिंग में इसकी पार्किंग सुविधायें देश में सबसे आधनिक हैं इसकी तीन मंजिला पार्किंग में 1150 गाड़ियां खड़ी की जा सकती हैं यह पार्किंग कंपूटर द्वारत संचालित है WTP के मौल मैनेजमेंट के लिए 400 कर्मचारियों का स्टाफ 24 गंटे सजगता से तैनाद रहता है यहां के हाउस कीपिंग और सिक्यूरिटी स्टाफ भी अपने आप में एक उधारन हैं World Trade Park के निर्मान में डिजास्टर मैनेजमेंट की बालीकियों का भी भरपूर ध्यान रखा गया है आग, भूकंप, भगदर और आतंकवाद जैसी सभी संभावनाओं से कुशलता पूर्वक निपटने के समुचित और आधुनिक उपाय किये गए हैं ये बिल्डिंग भारत सरकार की ग्रह मंत्राले की डिजास्टर मैनेजमेंट घ्रिल पर भी खरी उतर चुकी है वर्ल्ड ट्रेड पार्क पूरी तरह एक निवचित केंद्र है यहां हर प्रडेट का एक अलग जोन है अजय है Interiors have become a very important part of any building especially in malls where people don't only come for shopping but also come for having an experience to enhance their experience we have given different design to the various streets of well-treat park which takes them two different world and different civilizations एक आधुनिक और नायाब बिल्डिंग का इंटीरियर डिजाइन भी अपने आप में नायाब होना चाहिए इसे ध्यान में रखते हुए अनूप ने इस बिल्डिंग का इंटीरियर डिजाइन तयार किया उनकी आर्किटेक्स्रल कमपनी सिंसियर आर्किटेक्ट के वास्तुकारों ने दिन रात मेहनत कर इस बिल्डिंग को सजाया बिल्डिंग के नौर्थ ब्लॉक को गूल्डन थीम पर बनाया गया है जबकि साउथ ब्लॉक को वाइट थीम से सचाया गया इसी तरह शॉपिंग एक्सपिरियंस को बहतर बनाने के लिए मौल के कॉरिडोर को विश्व की अलग-अलग सब्वेताओं के अनुसार बनाया गया जैसे रोमन स्ट्रीट, अक्सफोर्ड स्ट्रीट, पिरामिड स्ट्रीट, मेक्सिकन स्ट्रीट, पैरिस स्ट्रीट और जोहरी बाजार हर स्ट्रीट का अलग इंटीरियर अपने आप में एक टूरिस्ट डेस्टिनिशन है मौल में गूंते वक्त हर जगा कुछ अलग और नया होने का अनुभव होता है इसलिए यहाँ एक रस्ता के कारण होने वाली थकान का एहसास नहीं होता यह प्रियोग भी दुनिया में पहली बार किसी मौल में किया गया बिल्डिंग के अंदर केवल कमर्शल इंटीरियर ही नहीं किया गया बलकि डिजाइन को आर्ट के साथ भी जोड़ा गया आर्ट के मिश्णन ने भी इस बिल्डिंग को दूसरे मौल से अलग बना दिया अनूप ने खुद इसके विशेश स्कल्प्चर डिजाइन किये जैसे भूत, भविशे और वर्दमान को एक साथ रेखांकित करता हुआ स्कल्प्चर अननूत वर्ल्ड ट्रेड पार्क के इंटीरियर में आर्ट के साथ साथ फैंटेसी को भी शामिल किया गया इसके लिए विश्व के साथ अजूबों के ऊपर फैंटेसी शॉप्स का निर्मान किया गया वर्ल्ड ट्रेड पार्क का फूट कोर्ड जैपुर का बहतरीन टूरिस्ट डेस्टिनेशन है इसका फूट कोर्ड हर बार एक नया अनुभव कराता है फूट कोर्ड की छट को ही स्क्रीन बना दिया यह दुनिया में इस तरह का पहला प्रियोग था यहाँ 24 प्रोजेक्टर्स की मदद से 20,000 वर्क फिट की अनूठी वीडियो की इमेज क्रेट की गई जो हर बार एक नया अनुभव कराती है इसके डिजाइन में तीन देशों की टीमों ने मिलकर काम किया जर्मनी से इसका सफ़वेर लिया गया जापान से इसका हर्वेर लिया गया और भारती दिमाग ने इसे इजाद कर डाला इसकी प्रोग्रामिंग करने में पूरे पांच महीने लगे हमारे सामने चुनोती थी कि बड़े बड़े इंटरनेशनल ब्रैंड्स को कैसे जेपूर लाया जाए सबसे पहले हमने लोगों को कन्विंस किया कि जेपूर विश्व के किसी भी आधुनिक शेहर से कम नहीं है और जेपूर वासी एक इतना बढ़िया मार्केट उन ब्रैंड्स को प्रदान करेंगे जिससे उनका यहां आना सार्थक होगा पहले जेपूर को मार्केट किया गया जेपूर के पोटेंशल की बात की गई और धीरे धीरे वो सभी ब्रैंड्स कन्विंस होकर जेपूर आए और जब उन्होंने वल्टेट पार्ग जैसी बिल्डिंग को देखा तो उन्होंने अपने प्रोग्राम्स को पांच-पांच साल आगे प्रीपोन कर दिया और फाइनली वी गट आल बेस्ट ब्रैंड्स इन दे वर्ल्ड वर्ल्ल्क्लास शॉपिंग एक्स्पिरियंस के लिए सारे मशूर ब्रैंड्स मौझूद है कई नामी ब्रैंड्स ने भारत में अपनी शुरुवात के लिए जैपूर के वर्ल्ड ट्रेड पार्क को चुना आज वर्ल्ड ट्रेड पार्क प्रोडेक्ट प्रमोशन का प्राइम डेस्टिनेशन बन चुका है देश विदेश से स्टार यहां मौल प्रोमोशन के लिए आते हैं इसके चार सिनेमा घरों ने दुनिया भर में प्रती सीट सबसे ज़्यादा बुकिंग का पायदान हासिल किया है यहां के आफिस भी किसी फाइव स्टार हुटल से कम नहीं है अब यहां पर एक बेहितरीन एंटर्टेन्मेंट सिटी का निर्मान चल रहा है यहां अंडरवाडर वर्ड एक नाया फाइव स्टार हुटल बहुत जल्द चिलू कर दिया जाएगा यहां का कन्वेंशन सेंटर बैंक्विट एवं ट्रेड फियर जैपुर की आर्थिक जरूरतों को पूरा करेंगे शहर के सामाजिक बदलाव के साथ सांस्कृतिक बदलाव में वर्ल्ड ट्रेड पार्क की महत्पून भूमे का होगी जैपुर को वर्ल्ड क्लास शहर बनाने की मुहिम में वर्ल्ड ट्रेड पार्क ने जैपुर मेराथन की शुरुआत की जिसमें हर साल हजारों लोग उत्साह से भाग लेते हैं इसी क्रम में भविश में हर साल वर्ड आट शो, थियेटर, फूर्ड फेस्टिवल, फिल्म फेस्टिवल आधी भी आयूजित किये जाएंगे वल्ट रिट पार्क is actually a key infrastructure project of the state of Rajasthan It has given a direct employment of 5,000 people working inside the building An indirect employment of 20,000 people working in various industries supporting World Trade Park We have received massive footfalls We have touched and crossed a lakh people a day On normal weekends, we have 50,000 people visiting World Trade Park World Trade Park has truly become the pride of India World Trade Park, पूरी दुनिया को करीब लाने और एक स्थान पर जोडने का महत्पून के इंद्रपन कर उभर चुका है ये शहर में यूप परिवर्थन का आधनिक प्रतीक है नए बदलाव का केंद्र है एक सामाजिक बदलाव की पहल है और एक आर्थिक बदलाव की शुरुआत है जो जीवन शैली में बदलाव लाने के साथ-साथ जैपुर के लुक और स्काय लाइन को भी बेहतर बनाती है अब सोदेशी ही नहीं विदेशी पर यटक भी खरीददारी करने World Trade Park आने लगे है सबसे बड़ी बात ये है World Trade Park में आने वाला हर व्यक्ति चाहें वो विदेशी हो यदेशी WTP से प्यार करने लगता है अमेरिका के कॉमर्स मिनिस्टर जब World Trade Park पधारे तो उनके मुँसे अनायास ये निकल गया ऐसा सेंटर उन्होंने दुनिया में पहले कभी नहीं देखा World Trade Park आज Pride of India कहा जाने लगा है सधी के महानायक अमिता बच्चन ने WTP का फोटो खीच कर अपने ब्लॉग में लिखा कि WTP की खुबसूरत बिल्डिंग भारत की प्रगती का प्रतीक है World Trade Park के निर्माण ने जैपुर में एक सामाजिक बदलाव की शिरुवात की है WTP ने पूरी दुनिया में जैपुर की प्रतिस्ठा का पर्चम लह रहाया है और जो गर्व से कह रहा है कि जैपुर में आर्ट, कल्चर और हेरिटेस तो थाई अब जैपुर आधुनिक्ता में भी किसी से पीछे नहीं है आज हर जैपुर वासी गर्व से कहता है कि हमारे शहर में वो ट्रेट पार्क है जिस पर पूरा देश गर्व कर सकता है जिस पर देश पार्व से कहता है